बिलासपुर में आयोजित राजिस्तरिय नलवाड मेले का शुभारम उपायुक्त बिलासपुर रोहित जंबाल ने लक्षमी नहराइन मंदिर से बिना किसी शुभाय यात्रा के लुनु मैदान में किया इस मौके पर उनोंने लुनु मैदान में बैल पूजन और खुटा गाड कर राजिस्तरिय नलवाड मेले का शुभारम किया। को बता दें कि इससे पूर्व राजिस्तरी नलवार मेले का शुभारम खादिया पूर्टी मंतरी राजिंदर गर को करना था लेकिन सांसद रामसरूप शर्मा के निधन के बाद इस कारेकर्म को शंक्षिप्त कर दिया गया राजिस्तरी नलवार मेले के शुभारम अफसर पर उपायुक्त बिलासपुर रोहित जिंबाल ने बताया कि मंडी में सांसद रामसरु शर्मा का अकस्मिक निदन होने का समाचार मिलते ही प्रशाशन ने बिलासपुर में आयोजित होने वाले मेले को आगामी आदेशों तक स्थगित कर दिया है आगामी आदेश आने के बाद ही मेले को चलाने के लिए इंतजार करना पड़ेगा जो है अतिहासिक जो नलवाडी मिला है इसका जो है शुबारंब मानिये खाद्याव अपूर्ती मंत्री राजिंदर गयुक जी दवारा किया जाना था प्रन्तु सुबह सुबही जैसे आपको विदित है कि ये दुखत समाचार प्राप्त हुआ कि जो मानिये सांसद है मंडीक शेतर राम सुरूफ शर्मा जी उनका निधन की खबर आई तो इसी लिए जो है प्रशाशन द्वारा भी यही निर्ने लिया गया कि इस मेले को जो है किसी भी प्रकार का फैन फेर के साथ इसका आगाज नहीं सिफ जो खूंटा गार्डनें की और जो लक्षमी नारायन मंदिर में पूजा अरशना करने की जो रसम अदाएगी है वो की गई है अभी आगामी आदेशों तक इंतजार करना पड़ेगा अभी इस संबंध में कोई सूचना प्राप्त हुई नि